Hello everyone, good morning, a very very warm welcome to all. सभी का बहुत बहुत स्वागत है। I hope you all are doing really great. आप सभी बहुत अच्छे होंगे, बहुत खुश होंगे। Good morning mister Modi, good morning everyone, Sadhana, Suman, Anju, Kajal, Neeraj, जितने भी सारे स्टूडेंट्स हैं सभी को a very very good morning, a very very warm welcome. सभी का बहुत बहुत स्वागत है। यस गाइस, यस, तो भाई आपकी डिमांड थी कुछ थियोरी भी पढ़ाई जाए, है ना, तो धीरे धीरे करके हम थोड़ी थोड़ी थियोरी पढ़ेंगे। तो आज एक टॉपिक हम स्टार्टिंग में, है ना, 15-20 मिनट एक थियोरी का पार्ट हम पढ़ेंगे, एक टॉपिक हम पढ़ लेंगे, ठीक है, फटाफट से, फिर उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस करेंगे एंड then उसके बाद फिर हमारे नॉर्मल ईडीएम से related, fill in the blank से रिलेटेड या कोहेसिव डिवाइसेस एक इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके सिलेबस का, उससे रिलेटेड हम क्वेश्चंस करेंगे। Okay, good morning everyone, Vibhash, Bikesh, Sadhana, Kavita, Ritvik, Sushmita, a very very warm welcome, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए तो भाई एनी गेसेस कि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, कौन सा थियरी टॉपिक आज हम कवर करेंगे, है ना। थियरी टॉपिक बहुत ज्यादा नहीं चलेगा, ठीक है, बहुत सारे बच्चे भाग जाते हैं थियरी में, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। Good morning Dharmveer, a very very warm welcome. Good morning Anjali, Kaif, Rani, Kavita, Sushil, Soni, Raj, Shivam, Nisha, a very very warm welcome. तो भाई एनी गेसेस जल्दी से बता दो, कोई गेसेस की आज क्या पढ़ने वाले हैं, है ना। सो ऑप्शन देते हैं आपको, कंडीशनल सेंटेंसेस, टेंसेस और punctuation marks, subject verb agreement. क्या लग रहा है? चलिए आकाश कह रहे हैं भाई पंक्चुएशन मार्क्स, ओके। चलो भाई पहला कमेंट आया है पंक्चुएशन मार्क, बाकी सारे स्टूडेंट्स को क्या लग रहा है, क्या होगा? Good morning everyone, a very very warm welcome, good morning. चलो तो भाई क्या सारे स्टूडेंट्स रेडी है, फटाफट से शुरू करें। काजल कह रही है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, धर्मवीर कह रहे हैं सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। चलिए कंडीशनल सेंटेंसेस, कुछ बच्चे कह रहे हैं ईडियम्स, है ना। वैसे आज सभी की ख्वाहिश पूरी होने वाली है, ठीक है। अगर थियरी ना भी पढ़े लेकिन क्वेश्चंस कंडीशनल से रिलेटेड होंगे, ईडियम्स जिनको पढ़ना है उनके लिए मैंने आज ऐसा किया है कि जैसे एक टॉपिक है तो उसी टॉपिक के बहुत सारे क्वेश्चन, then दूसरा टॉपिक है तो उसी टॉपिक के बहुत सारे क्वेश्चन, तो ऐसा मैंने आज सीक्वेंस रखा हुआ है, ठीक है। तो आज का जो टॉपिक है, चलिए तो भाई रिवील करते हैं आज का टॉपिक क्या होगा। <clears throat> वन मिनट गाइस, यस, तो भाई ये है हमारा आज का टॉपिक पंक्चुएशन मार्क्स, है ना। तो सबसे पहला ही कमेंट आया था पंक्चुएशन, जो कि बिल्कुल सही है। कंडीशनल सेंटेंसेस पे भी करेंगे, ईडियम्स पे भी क्वेश्चन करेंगे, कोहेसिव डिवाइसेस करके एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है, कंजंक्शन जिसे कह सकते हो आप सिंपल भाषा में, वो सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए पंक्चुएशन मार्क्स क्या होते हैं, है ना, तो ये देखेंगे।
वन मिनट गाइस, आज इन्होंने सेटिंग थोड़ी अलग करके रखी हुई है। चलिए, तो भाई क्या है, पंक्चुएशन मार्क्स है। सबसे पहला जो पंक्चुएशन है वो है पीरियड, है ना। तो क्या डिनोट करता है भाई ये, एंड ऑफ अ सेंटेंस, है ना, किसी सेंटेंस का एंड ये डिनोट करता है। One minute guys, setting change करवानी पड़ेगी, प्लीज वेट।
यस, सो गाइस शुरू करते हैं, है ना। और भाई सबसे पहला जो पंक्चुएशन मार्क है वो है पीरियड, है ना। अभी तक बहुत सारे स्टूडेंट्स जुड़ भी गए होंगे हमारे साथ। तो सबसे पहला जो पंक्चुएशन मार्क है वो है पीरियड, जिसको सिंपल भाषा में हम फुल स्टॉप कहते हैं, ठीक है। तो फुल स्टॉप कब लगाते हैं भाई? किसी सेंटेंस के एंड में, है ना। और कुछ एब्रीवेशंस होते हैं। एब्रीवेशन मतलब हम जब कहते हैं ना मिस्टर या डॉक्टर, तो डॉक्टर के बाद भी हम इस पीरियड का फुल स्टॉप का यूज करते हैं। मिस्टर या मिसेस के बाद भी हम फुल स्टॉप का यूज करते हैं, ठीक है। या फिर किसी सेंटेंस को एंड करने के लिए हम फुल स्टॉप का इस्तेमाल करते हैं। ओके, गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो ये तो सभी को जनरली पता होता है। चलिए अगला है कॉमा। कॉमे, कॉमा का इस्तेमाल कब होता है? देखो बहुत इंपॉर्टेंट ये सारे टॉपिक्स है, ठीक है। ये जो टॉपिक आज हम पढ़ रहे हैं, ये जो पंक्चुएशन मार्क्स है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। अगर 2022-2023 की बात करूं तो बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। ओके, चलिए, तो कॉमा क्या बताता है? It indicates a brief pause, है ना, एक पॉज, ठीक है, एक शॉर्ट पॉज, है ना, पूरा फुल स्टॉप नहीं। Commas are used to separate items in a list, है ना, कि भाई लिस्ट में आइटम्स है उन्हें सेपरेट करने के लिए। जैसे मैंने कहा कि there are girls comma there are boys comma there are men comma women are in my class, है ना। तो ये मेन, विमेन, गर्ल्स, बॉयज सभी को सेपरेट करने के लिए हम यूज करते हैं कॉमा का। जैसे यहाँ पे देखेंगे she enjoys, उसे हाइकिंग पसंद है, फिर हमने यहाँ कॉमा लगा दिया, उसे स्विमिंग पसंद है, कॉमा लगा दिया, उसे हाइकिंग पसंद है, स्विमिंग पसंद है, कॉमा डांसिंग, कॉमा सिंगिंग। तो जब हमें अलग-अलग आइटम्स की लिस्ट बतानी होती है, है ना, और उन्हें सेपरेट करना होता है कि भाई हाइकिंग एक अलग एक्टिविटी है, स्विमिंग एक अलग नाउन है, दूसरा कोई एक अलग नाउन आता है, तब हम यूज करते हैं कॉमा का। ओके, तो ये भी आपको जनरली पता होता है। Good morning everyone.
यस, I bought apples, है ना, फिर क्या लाया अभी, बनानास, तो यहाँ पर कॉमा एंड ऑरेंजेस, है ना, तो I bought apples comma oranges comma bananas, है ना, कॉमा गुआवाज। आप कोई भी फ्रूट्स या फिर कोई भी आइटम्स को सेपरेट करने के लिए आप कॉमा का इस्तेमाल करेंगे। नेक्स्ट क्या है, क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन मार्क कहाँ पर यूज किया जाता है? जब हम डायरेक्ट सवाल पूछते हैं किसी से, सभी को पता है भाई, है ना, ये क्वेश्चन मार्क कब यूज करते हैं, जब हम किसी से सवाल पूछ रहे होते हैं, है ना, जब हम किसी को कोई चीज बता रहे होते हैं तब हम क्वेश्चन मार्क नहीं यूज करते, जब हम हमेशा सवाल पूछेंगे। जैसे did you finish your homework, क्या आपने अपना होमवर्क फिनिश कर लिया, है ना, सवाल पूछा जा रहा है, आप कहाँ जा रहे हो, क्वेश्चन पूछा जा रहा है, इसीलिए हमने क्वेश्चन मार्क का इस्तेमाल किया है। ठीक है, क्लियर है। चलिए, तो ये तो थोड़े बेसिक हो गए। अब है भाई एक्सक्लेमेशन मार्क या एक्सक्लेमेटरी मार्क जिसे कहा जाता है। तो एक्सक्लेमेटरी मार्क कब यूज किया जाता है? हमारे स्ट्रॉन्ग इमोशंस को एक्सप्रेस करने के लिए, है ना। बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं हम लोग, या बहुत ज्यादा दुखी हो जाते हैं, या आश्चर्यचकित हो जाते हैं, सरप्राइज हो जाते हैं, तब हम यूज करते हैं एक्सक्लेमेशन मार्क का, राइट। तो यहाँ देखेंगे what a beautiful boat house, है ना, कितना अच्छा है, हम लोग एकदम सरप्राइज हो गए, आश्चर्यचकित, तब हम एक्सक्लेमेटरी मार्क लगाते हैं, है ना। वाओ दैट्स अमेजिंग, है ना, तो तब भी हम एक्सक्लेमेटरी मार्क लगाएंगे तो सरप्राइज हो जाते हैं, या स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स के लिए, या बहुत ज़्यादा खुशी होती है, बहुत ज़्यादा दुख हो गया, किसी की डेथ हो गई, जैसे अलास, अलास का मतलब होता है भाई बहुत दुख की बात है, है ना। क्या हुआ है, I did not make it to the volleyball team at the school, है ना, कि भाई वॉलीबॉल के फाइनल मैच में मैं नहीं जा पाया, ठीक है, बहुत दुख की बात है, इसीलिए अलास के बाद हमने क्या लगाया, एक्सक्लेमेटरी, वाव के बाद एक्सक्लेमेटरी, ठीक है। अगर कोई मैच जीत जाती है तो हम कहते हैं ना हुर्रा, तो वहां पर भी हम एक्सक्लेमेटरी मार्क लगाते हैं। चलिए अगला देखते हैं कोटेशन मार्क्स। सभी को पता है भाई ये जो कोटेशन मार्क्स होते हैं ये कब हम लगाते हैं, डायरेक्ट स्पीच में लगाते हैं, है ना। हम जब स्पीच के क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं डायरेक्ट से इनडायरेक्ट स्पीच में, तो जो डायरेक्ट स्पीच होता है इसमें हम कोटेशन मार्क लगाते हैं, है ना, और इनडायरेक्ट में वही कोटेशन मार्क्स को हटा के हम that preposition का यूज करते हैं, कंजंक्शन सॉरी, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे she said I will be there soon, तो यहाँ पर ये जो है, है ना, ये क्या कहलाएगा, ये कहलाते हैं कोटेशन मार्क, और ये डायरेक्ट स्पीच में, ठीक है, इनडायरेक्ट में नहीं। The teacher asked who can answer this question, तो यहाँ भी हमने कोटेशन मार्क्स का इस्तेमाल किया। सो कोटेशन मार्क्स हम लगाते हैं सिर्फ और सिर्फ डायरेक्ट स्पीच के क्वेश्चंस में, ठीक है, मतलब सेंटेंसेस में, इनडायरेक्ट में हम बिल्कुल भी कोटेशन मार्क का इस्तेमाल नहीं करेंगे। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है कोलन। कोलन मतलब कि ये दो ऐसे जो हम लगाते हैं डॉट्स, है ना, तो इसे कहते हैं कोलन। अब ये इंपॉर्टेंट है, देखो बाकी जनरली आपको पता होता है, लेकिन ये दो चार होते हैं जो हम रेगुलरली यूज नहीं करते, है ना। तो यहाँ पर देखिए कोलन का इस्तेमाल कब किया जाता है, कोलन का इस्तेमाल किया जाता है भाई To introduce a list, एक लिस्ट इंट्रोड्यूस करने के लिए, है ना, या फिर किसी चीज का हमें एक्सप्लेनेशन बताना है, तब हम यूज करते हैं इस कोटेशन का। जैसे देखो एग्जाम्पल, ऐसे नहीं समझ में आता है, एग्जाम्पल अच्छे से देखो भाई। Remember to bring three things, है ना भाई, याद रखना तीन चीजें कल ले आना, है ना। तो कौन सी, तो हमें बताना है भाई कि वो लिस्ट क्या है। तो एक पेन ले आना, एक पेपर ले आना और अपनी टेक्स्ट बुक ले आना, ठीक है। तो जब हमें लिस्ट इंट्रोड्यूस करनी होती है कि भाई कोई चीज ले आना, या मार्केट जा रहे हो तो सब्जियां ले आना, फ्रूट्स ले आना, पेन ले आना, किताबें ले आना, तो तब हम उस लिस्ट को इंट्रोड्यूस करने के लिए देखो यहाँ पर सेमी कोलन का, सॉरी कोलन का इस्तेमाल किया है, सेमी कोलन नहीं, कोलन का इस्तेमाल किया हुआ है। She wanted only one thing, यहाँ पर है ना भाई उसे सिर्फ एक चीज चाहिए थी, अब उसका एक्सप्लेनेशन देना है कि उसे क्या चाहिए था, तो हमने लिखा फ्रीडम। क्या चाहिए था उसे भाई, जिंदगी में उसे बस एक चीज की कमी थी, उसे एक चीज चाहिए थी, और वो क्या है ना, तो उसका एक्सप्लेनेशन हमने क्या किया भाई, यहाँ पर हमने कोलन डाला और लिखा भाई उसे फ्रीडम, आजादी चाहिए थी, ठीक है। Next, the recipe requires three ingredients. कितने भाई, तीन इंग्रेडिएंट्स, तीन चीजों की जरूरत है, है ना। अगर कोई रेसिपी, कोई चीज आपको बनानी है, कुक करनी है, और वो जो इंग्रेडिएंट्स है उसकी लिस्ट हमें अगर बतानी है, तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर कोलन इंट्रोड्यूस करेंगे और फिर आगे लिख देंगे कि क्या क्या चाहिए, फ्लोर चाहिए, शुगर चाहिए, एग्स चाहिए, ठीक है। तो कोलन का इस्तेमाल कब करेंगे, जब हमें लिस्ट इंट्रोड्यूस करनी होती है या हमें एक्सप्लेनेशन देना होता है कि भाई अगर उसको सिर्फ कोई एक चीज चाहिए, वो क्या चाहिए, तो हमने बताया फ्रीडम, ठीक है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है सेमीकोलन, है ना, ये जो होता है एक डॉट और ये ऐसा कॉमा, ठीक है, तो ये होता है सेमीकोलन। अगेन ये इंपॉर्टेंट है, है ना, ये चीजें हमें जनरली पता नहीं होती। तो सेमीकोलन का इस्तेमाल कब करेंगे, हम करेंगे सेपरेट इंडिपेंडेंट क्लॉजेस, है ना। ये जो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस होते हैं, तो ये इंडिपेंडेंट क्लॉज क्या होता है मैम, ये तो हमें नहीं पता, है ना। ये इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को सेपरेट करता है, अलग अलग करता है। तो ये इंडिपेंडेंट क्या है, है ना, इंडिपेंडेंट क्लॉजेस मतलब आप कह सकते हो दो इंडिपेंडेंट सेंटेंसेस, है ना, जिन्हें हम अगर जोड़ेंगे नहीं भी तब भी वो दोनों अलग अलग मीनिंगफुल सेंटेंसेस है, उन्हें कहा जाता है इंडिपेंडेंट क्लॉजेस। मतलब आप कह सकते हो मीनिंगफुल सेंटेंसेस। मीनिंगफुल सेंटेंस मतलब क्या होता है भाई, जो कि अधूरा ना हो, है ना। मीनिंगफुल मतलब आप कह सकते हो दो कंप्लीट सेंटेंस लिख देती हूं मैं यहाँ पे, है ना। इंडिपेंडेंट क्लॉजेस मतलब कंप्लीट सेंटेंसेस उसे कहा जाता है। कंप्लीट कब होता है सेंटेंस? जिसमें सब्जेक्ट होता है, है ना, जिसमें वर्ब होती है। जैसे यहाँ देखेंगे ही लाइक्स टू हाइक, एक पूरा कंप्लीट सेंटेंस है, है ना। शी प्रिफर्स टू स्विम, ये दूसरा एक कंप्लीट सेंटेंस है। दोनों को हमने किससे कनेक्ट किया है? दोनों को हमने इस सेमी कोलन से कनेक्ट किया है, है ना। तो दो ये अलग-अलग कंप्लीट वाक्य है, मीनिंगफुल वाक्य है, ठीक है। The team won the game एक मीनिंगफुल कंप्लीट सेंटेंस है। अगर मैं इतना भी कहूँगी तो भी मीनिंगफुल है, समझ में आ रहा है, सब्जेक्ट है, वर्ब है यहाँ पर, है ना, कि भाई टीम ने ये जो गेम है वो जीत लिया है। और यहाँ पर कहूँगी दे सेलिब्रेटेड ऑल नाइट, भाई उन्होंने सेलिब्रेट किया, जहाँ पर सब्जेक्ट आ जाए, वर्ब आ जाए, एक कंप्लीट सेंटेंस है। तो दो कंप्लीट सेंटेंसेस को जोड़ने वाला क्या कहलाता है? कहलाता है सेमीकोलन, ठीक है। क्या कहलाता है? सेमीकोलन कहलाता है, दो कंप्लीट सेंटेंसेस को जोड़ने वाला। क्लियर, इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, एपोस्ट्रोफी, है ना। एपोस्ट्रोफी सभी को पता है, ठीक है। यहाँ पे इसने गड़बड़ कर दी, हम ऐसे लगाते हैं इसको। तो एपोस्ट्रोफी क्या होता है भाई? एपोस्ट्रोफी जब हमें पोजेशन बताना होता है या फिर हमें क्या बताना होता है भाई, ओनरशिप। ओनरशिप का मतलब क्या होता है? ओनरशिप का मतलब होता है जब हमें अधिकार बताना होता है, है ना, कि ये मेरा घर है, ये आपका घर है, ये मेरी कार है, ये उसकी कार है, ये उसका घर है, ये तेरा लैपटॉप है, तो मेरा, तेरा, इसकी, उसकी, मतलब कि कोई चीज जब किसी को बिलोंग करती है, है ना, तब हम यूज करते हैं इस एपोस्ट्रोफी का ओनरशिप दिखाने के लिए, पोजेशन दिखाने के लिए कि कोई चीज किसकी है, ठीक है। जैसे यहाँ लिखा है जॉन्स कार, इसका मतलब क्या हुआ भाई, जॉन की कार, ठीक है। चिल्ड्रंस टॉयज मतलब बच्चों के खिलौने, तो भाई खिलौने किसके हैं, बच्चों के, कार किसकी है, जॉन की, ठीक है, इस तरीके से। क्लियर। तो जब हमें ओनरशिप, अधिकार या पोजेशन बताना है कि कोई चीज किसी को बिलोंग करती है, तब हम यूज करते हैं एपोस्ट्रोफी का। ओके, चलिए नेक्स्ट देखेंगे, अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि जनरली हम इसे यूज नहीं करते, है ना, लेकिन आ जाता है एग्जाम में। तो क्या है भाई, डैश है, है ना। ये डैश थोड़ा सा ऐसा बड़ा होता है, ए, ये वाला नहीं है ये, ठीक है, ये वाला डैश है, ठीक है। तो इसका यूज कहाँ पर किया जाता है, use to set off an explanatory और पैरेथेटिकल, पैरेंथेटिकल फ्रेज। इसका मतलब क्या होता है भाई, ये जो है पैरेंथेटिकल फ्रेज मतलब अगर जब हमें किसी चीज की एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देनी है, है ना, जब हमें किसी चीज की एडिशनल इंफॉर्मेशन, एडिशनल जानकारी जब हम देते हैं, उसे कहा जाता है क्या, उसे कहा जाता है पैरेंथेटिकल फ्रेज, है ना। तो किसी चीज की एक्स्ट्रा जब जानकारी दोगे आप या फिर एक्सप्लेनेशन दोगे, है ना, तब आप यूज करते हैं डैश का। जैसे एग्जाम्पल देखो यहाँ पे समझ में आ जाएगा, she found the perfect gift. <coughs> <coughs> है ना, बिल्कुल सही है भाई, she found the perfect gift, complete sentence है, लेकिन हमने डैश लगाया और डैश लगा के हमने क्या दिया, एक एक्स्ट्रा जानकारी दी, है ना। हमने क्या दी, एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दी। क्या इंफॉर्मेशन दी, अ ब्यूटीफुल नेकलेस, है ना, कि भाई उसे परफेक्ट, उसके, उसकी फ्रेंड का बर्थडे था और उसे ना उसकी फ्रेंड को एक गिफ्ट देना था, तो भाई उसे वो परफेक्ट गिफ्ट अपनी फ्रेंड के लिए मिल गया। तो अब उस गिफ्ट के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, अ ब्यूटीफुल नेकलेस, है ना। उसने अपनी फ्रेंड के लिए क्या खरीदा, एक ब्यूटीफुल नेकलेस। तो जब हमें एक्सप्लेनेशन देना होता है कि भाई गिफ्ट है तो कैसा गिफ्ट है, या फिर हम कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देंगे, तब हम डैश लगाकर दे सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ देखो, ही डिसाइडेड टू लीव, है ना, भाई उसने डिसाइड कर दिया कि मैं तो यहाँ से चला जाऊंगा। एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन क्या दी जा रही है, his mind was made up, है ना, क्योंकि भाई उसका दिमाग, अ, इस चीज के लिए मतलब, अ, कह सकते हैं दिमाग में उसने ठान लिया था कि मुझे जाना तो जाना है तो जाना ही है, ठीक है। तो ये क्या हुई भाई, ये एक्स्ट्रा एडिशनल इंफॉर्मेशन हुई, है ना। तो जब एडिशनल इंफॉर्मेशन आपको देनी है तब आप डैश का इस्तेमाल करेंगे। क्लियर है? चलिए यस, नेक्स्ट देखेंगे पैरेंथेसिस। पैरेंथेसिस मतलब ये जो दो ब्रैकेट होते हैं, है ना, तो जो दो ब्रैकेट होते हैं, जब हमें अगेन एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देनी है किसी सेंटेंस में ही, तब हम यूज करते हैं पैरेंथेसिस का। जैसे यहाँ देखो, ही ऑर्डर्ड अ पिज्जा, है ना, तो भाई ऑर्डर्ड अ पिज्जा एक कंप्लीट सेंटेंस है, लेकिन यहाँ पिज्जा के बारे में, इस नाउन के बारे में पर्टिकुलर बताया है कि भाई कौन सा पिज्जा, एक्स्ट्रा चीज और पेपरोनी, है ना, तो यहाँ पर इसीलिए हमने यूज किया हुआ है। Okay, the book is a classic, है ना, ये सेंटेंस है, देखो the book is a classic, भाई ये जो बुक है ना ये क्लासिक है, बहुत उत्कृष्ट है, बहुत बढ़िया है, लेकिन इस किताब के बारे में हमने एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे दी ब्रैकेट में, which was written in 1950। कब लिखी गई थी, दो हजार, सॉरी, 1950 में लिखी हुई थी, है ना। तो किसी नाउन के बारे में जब हम एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देते हैं तब हम पैरेंथेसिस का यूज करेंगे। ही वोर अ सूट, है ना, टू दी पार्टी या टू दी इंटरव्यू। इंटरव्यू में उसने एक सूट पहना हुआ था और वो सूट कैसा था, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे दी भाई, ब्लैक कलर का था, ठीक है। तो तब हम ब्रैकेट का मतलब पैरेंथेसिस का इस्तेमाल करते हैं। द नेक्स्ट है एलिप्सिस। एलिप्सिस मतलब ये होता है, ये ऐसा जो होता है ना, dash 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 dash, ये वाला डैश आजकल बहुत ज्यादा चलता है हमारे व्हाट्सएप में, है ना, इतना बड़ा नहीं होता है, वो मैंने ज्यादा ही बड़ा कर दिया है, ठीक है। ये व्हाट्सएप में बहुत ज्यादा करते हो ना, कोई बात आप लिखते हो फिर डैश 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 और फिर आगे कुछ लिख देते हो, ठीक है। कब यूज किया जाता है भाई ये जो ऐसे होता है डैश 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 डैश, हम यूज करते हैं ओमिशन ऑफ वर्ड्स, है ना। वर्ड्स को जब हम ओमिट कर देते हैं, मतलब हमारी बात हम अधूरी कर देते हैं, है ना। कई बार हम लोग जैसे कहते हैं, जैसे यहाँ पर देखो, I thought you were going to die, Go, you were going to, आधा अधूरा सेंटेंस है, डैश डैश यहाँ पर कर दिया, फिर लिखा नेवर माइंड, है ना। मतलब हम कहते हैं ना, कई बार ऐसा होता है ना, मुझे लगा कि तुम, फिर बोले अरे जाने दो, है ना, मुझे लगा कि तुम, और फिर हम रुक जाते हैं, फिर बोलते हैं अरे जाने दो ठीक है, है ना। तो हम अपनी बात अधूरी रख देते हैं, कुछ वर्ड्स खा जाते हैं, नहीं बोलते, मन में बोल देते हैं, ठीक है, तब हम पैरेंथेसिस, सॉरी, तब हम इलिप्सिस का यूज करते हैं। आई कांट बिलीव यू, है ना, भाई मैं तुम पर भरोसा नहीं कर सकती, dash dash dash, oh forget it, जाने दो, है ना। कई बार बहुत गुस्सा आ जाता है, बहुत सारी बातें बोलनी होती है, थोड़ा सा हम बोलते हैं, फिर, फिर रुक के फिर कहते हैं भाई जाने दे, छोड़, है ना, तो तब हम यूज करते हैं इसका। Clear? He said he would be here at dash dash dash, well I am not sure now, है ना। मैंने कहा भाई कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कहा था कि हम तो सेशन में आएंगे, जाने दो, नहीं आए तो ठीक है, है ना। तो बहुत सारे बीच के वर्ड जब हम खा जाते हैं, ओमिट कर देते हैं, कंप्लीट नहीं होता हमारा सेंटेंस, तब हम एलिप्सिस का इस्तेमाल करते हैं। क्लियर है सभी को? चलिए गुड मॉर्निंग सभी को, जो सारे स्टूडेंट्स अभी ज्वाइन कर रहे हैं सेशन। यस सो गाइज ये था एलिप्सिस, है ना। तो यहाँ तक थे हमारे पंक्चुएशन मार्क्स जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जिनसे रिलेटेड आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आए हुए हैं। तो अब बारी आती है भाई क्वेश्चंस की। क्वेश्चंस का आंसर्स आपको यहाँ पर देना है, ठीक है। तो जो हमने अभी पढ़ा है उसी पर बेस्ड क्वेश्चंस है। चलो फटाफट से बता दो भाई आंसर क्या होगा, एंड थर्टी सेकेंड का यहाँ पर पोल भी सेट कर देते हैं। Good morning Shivanya. Yes, क्या लग रहा है? Which punctuation mark is used to indicate a strong emotional expression और कमांड? बाय हाथ का खेल है आप लोगों का ये, तो कई बार हम लोग इसको डिस्कस कर चुके हैं। एक्सक्लामेटरी सेंटेंसेस, है ना, एक्सक्लामेटरी मार्क। चलिए Ritika, Durgesh, Amisha, Melody, Shivam, next question. What punctuation mark indicates a brief pause within a sentence and is used to separate items in a list? एक ब्रीफ मतलब छोटा सा पॉज, है ना, और सेपरेट करने के लिए आइटम्स को विद इन अ लिस्ट हम क्या यूज करते हैं? कोलन, एलिप्सिस, कॉमा या semicolon? Option number A, option number C, colon. Colon pause के लिए यूज होता है क्या? देखो अभी पढ़ा था, है ना। कोलन कब यूज होता है भाई? जब हम लिस्ट बताते हैं, है ना, कोई चीज की या एक्सप्लेनेशन देते हैं तब। यहाँ पर बोला जा रहा है भाई एक छोटा सा ब्रीफ पॉज, है ना। मेरी क्लास में गर्ल्स है, कॉमा, बॉयज है, कॉमा, मेन है, कॉमा, विमेन है, कॉमा, भाई क्या आएगा? कॉमा आएगा, है ना। Separate items in a list, girls comma boys comma men comma women comma pen, कुछ भी, ठीक है, कॉमा पेंसिल, इस तरीके से। चलिए ऑप्शन नंबर सी होगा, कॉमा होगा। Next, Which punctuation mark denotes the end of a sentence and is also used in abbreviations, है ना, एब्रीवेशन में भी यूज किया जाता है। Period, exclamation, question mark. End of a sentence बोला जा रहा है, एंड ऑफ अ सेंटेंस, ठीक है, एंड बताना है आपको। बहुत सारे लोग सी आंसर दे रहे हैं जो कि गलत है, है ना भाई। सेंटेंस एंड हो चुका है, खत्म हो चुकी है बात, है ना, तो पीरियड से बताते हैं, मतलब कि पीरियड मतलब होता है हमारा फुल स्टॉप, है ना, नॉर्मल फुल स्टॉप आप कह सकते हो। या एब्रीवेशंस क्या होते हैं, एब्रीवेशन शॉर्टकट में लिखते हैं ना, मिस्टर, मिसेस, डॉक्टर, इस तरीके से। चलिए next, good morning Nazuk Singh, yes very good. Answer क्या होगा, कोलन, है ना। जब हम एक लिस्ट इंट्रोड्यूस करते हैं कि भाई मार्केट जा रहे हो, है ना, ये ये सामान ले आना, कोलन लगा के भाई पेन, पेंसिल, बुक, किताब, फल, फ्रूट, कुछ भी हो सकता है। सो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आंसर होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। वाओ दैट वाज अमेजिंग, तो यहाँ पूछा गया है कि इस सेंटेंस में कौन सा पंक्चुएशन मार्क यूज किया गया है। वाओ दैट वाज अमेजिंग, चलिए वेरी गुड, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस होगा, सॉरी एक्सक्लेमेटरी मार्क होगा, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है ये, है ना, ये जो मार्क है ये एक्सक्लेमेटरी मार्क कहलाता है, राइट। चलिए अगला question, punctuation mark is used to enclose direct speech. Direct speech की बात यहाँ पर की जा रही है, और कोटेशन, चलिए कोटेशन मार्क होगा, बिल्कुल सही, है ना, पैरेंथेसिस, सेमीकोलन, एलिप्सिस हट जाएगा यहाँ से। So option number C is the correct choice, right, है ना। कोटेशन मार्क में हम डायरेक्ट स्पीच को रखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Which punctuation mark is used, uh, is used at the end of a direct question? Question में ही इसका आंसर भी है। <laughs> क्वेश्चन में ही इसका आंसर भी दिया हुआ है, जो कि यहाँ पे नहीं होना था, है ना। Option number B, option number B. चलिए भाई, क्वेश्चन मार्क है ना। जब हम किसी से डायरेक्ट कोई सवाल पूछते हैं तो पूछने वाला सेंस है ना, इन्वर्जन फॉर्म में वर्ब यूज किया जाता है और लास्ट में हम लगाते हैं क्वेश्चन मार्क, राइट। तो यहाँ आंसर क्या हो जाएगा? Answer here will be option number B. चलिए अगला question, identify the punctuation mark used to separate independent clauses that are closely related. So independent clauses, चलिए बताएंगे भाई। दो अलग-अलग इंडिपेंडेंट क्लॉजेस है, है ना, मतलब दो कंप्लीट सेंटेंसेस है, ठीक है, उनके लिए हम क्या यूज करते हैं, दो कंप्लीट सेंटेंसेस है, है ना, कि उनको अलग-अलग भी कर दिया जाए तो वो मीनिंगफुल रहेंगे। सेमीकोलन होता है, राइट, दो इंडिपेंडेंट सेंटेंसेस के लिए। सो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आंसर होगा। चलिए वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पोजेशन और कॉन्ट्रैक्शन। पोजेशन बताने के लिए या कॉन्ट्रैक्शन, कॉन्ट्रैक्शन मतलब क्या होता है भाई, जैसे डू नॉट, है ना, तो डू नॉट का कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म क्या होता है, डोंट होता है, है ना। तो ये इसका कॉन्ट्रैक्टेड मतलब जो शॉर्टकट फॉर्म होता है, यहाँ भी हम इसको यूज करते हैं। और जब पोजेशन, ओनरशिप, अधिकार बताना होता है तब भी हम क्या यूज करते हैं, एलिप्सिस यूज करेंगे क्या, बिल्कुल नहीं यूज करेंगे। एपोस्ट्रोफी यूज करेंगे क्या, बिल्कुल यूज करेंगे। कोटेशन नहीं होगा भाई, dash will also get eliminated. तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। Identify the punctuation mark used to set off explanatory और पैरेंथेटिकल फ्रेज, है ना, जब हमें कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देनी है, है ना, या फिर एक्सप्लेनेशन देना है किसी चीज़ का कि किसी ने कोई चीज़ खरीदी है, है ना, जैसे हमने वो गिफ्ट वाला देखा था कि भाई उसने एक अच्छा सा गिफ्ट खरीदा, आगे डैश करके दिया हुआ था कि वो गिफ्ट क्या है, कैसा है, तो क्या होगा यहाँ पर आंसर, कोटेशन मार्क होगा, पैरेंथेसिस, डैश या एलिप्सिस। चलिए बहुत बढ़िया आंसर होगा option number C, that is dash. ठीक है, next question. Yes, so punctuation mark used to indicate a pause और सेपरेशन विद इन अ सेंटेंस, है ना, पॉज या सेपरेशन विद इन अ सेंटेंस क्या हो जाएगा, चलिए क्या लग रहा है भाई, कॉमा एक्सक्लेमेटरी, देखो ये तो होगा नहीं, ये भी नहीं होगा। कॉमा और सेमीकोलन में से बता दो क्या होगा, एक पॉज या फिर with in a sentence. Answer यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, कॉमा, है ना। सेमीकोलन कब यूज करते हैं, दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को, है ना, दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को हम सेपरेट करने के लिए। चलिए, which punctuation mark is used to end a declarative sentence, और इसका आंसर आप सभी को पता है। किसी सेंटेंस को जब हम एंड करते हैं, कोई डिक्लेरेटिव स्टेटमेंट, डिक्लेरेटिव मतलब कोई बात बोली गई है, बताई जा रही है, है ना, यहाँ सवाल नहीं पूछा जा रहा है, नॉर्मल कोई बात बताई जा रही है, जैसे he is, he is my friend, she is a girl, she lives in Canada, तो <clears throat> normal हमारा आंसर क्या आएगा, एंड करने के लिए सेंटेंस को डिक्लेरेटिव मतलब कि सिंपल सेंटेंस <coughs> वन होगा आंसर। <coughs> ये क्वेश्चन मार्क कब आता है, जब क्वेश्चन पूछते हैं इंटरोगेटिव में, है ना, तो यहाँ पे आंसर वन होगा। चलिए तो गाइज ये थे, है ना, दो मिनट रुक जाएँगे। तो गाइज ये थे questions related to punctuation marks, जो कि आज हमने थियरी कवर की और उससे रिलेटेड क्वेश्चन, है ना। तो I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया है और प्रैक्टिस भी हो गई है। अब यहाँ से जो क्वेश्चंस है वो चेंज है, है ना, अब हम हमारा रेगुलर जो प्रैक्टिस करते हैं वो करेंगे। चलो तो ये कुछ क्वेश्चंस है, ठीक है, इनका आंसर आपको बताना है। क्या करना है, टेंस आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। क्लास खत्म नहीं है भाई, क्लास अभी बहुत टाइम है, क्लास चलेगा टेन थर्टी तक, डेढ़ घंटे का क्लास है, है ना। तो ये क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है, अभी कुछ क्वेश्चंस हम टेंस पे ही करेंगे क्योंकि ऐसा क्वेश्चन आपकी एग्जाम में आया हुआ है, है ना, टेंस को पहचानने वाला। आंसर क्या हो जाएगा भाई, she is baking, present continuous tense, बिल्कुल सही। So option number B is the correct choice here, okay. चलिए आंसर क्या हो जाएगा, answer here will be option number B. अगला question, yes option number B, option number C, बहुत बढ़िया। हैड प्लस वी थ्री, और जब भी हैड प्लस वी थ्री आता है मतलब हमारा जो सेंटेंस होगा वो किसमें होगा, हैड आया है, हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आई है, मतलब कि सेंटेंस होगा पास्ट परफेक्ट टेंस में, ठीक है, पास्ट परफेक्ट टेंस में। तो आंसर यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आया हुआ है।
यस, यहाँ पर बताएंगे will plus be plus verb की ING form. Will plus be है ना, विल या शैल दोनों में से कोई एक आता है, दोनों में से कोई एक, प्लस बी प्लस वर्ब की आईएनजी फॉर्म, है ना। मतलब हमारा सेंटेंस किसमें भी, will be playing football with his friend at this time tomorrow, है ना। जैसे यही सेम टाइम पर कल मतलब मंडे को आप पढ़ रहे होंगे, है ना, मतलब भविष्य में कोई काम चल रहा होगा, मतलब ये क्या हो जाएगा, future continuous tense. So option number B is the correct choice here. Okay, चलो अगला question. I have never been to Australia. I have never been to Australia. Have आया है, है ना, जब हैज आता है या फिर हैव आता है, इसके साथ जब वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है तो हमारा सेंटेंस किसमें होता है भाई, हमारा सेंटेंस होता है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में, है ना। और अगर इन्हीं की जगह हैड आ जाता है तो कौन सा टेंस होता है, पास्ट परफेक्ट टेंस, राइट। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। Next, she will have finished her project by the end of this week. Has have plus V three बिल्कुल सही है ना। जब विल आता है, जब शैल आता है, plus have plus V three. Will shall है मतलब भविष्य की बात की जा रही है, है ना। हैव प्लस वी थ्री मतलब कोई काम भविष्य में हो चुका होगा, भविष्य में हो चुका होगा मतलब जैसे अगले वीक हम हमारा सिलेबस कंप्लीट कर चुके होंगे, है ना, अगले संडे तक हमारा सिलेबस कंप्लीट हो चुका होगा, तो मतलब आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ओके, चलिए next question. I am going to visit my grandparents. Is M R plus verb की आईएनजी फॉर्म, है ना, इनमें से कोई एक सब्जेक्ट के अनुसार। चलिए यस, आंसर क्या हो जाएगा, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ये बता क्या रहा है, यहाँ ये बता रहा है फ्यूचर, है ना। तो ये जो प्रेजेंट कंटिन्यूअस का स्ट्रक्चर होता है, है ना, कि वर्तमान में, जैसे मैंने कहा वी आर डिस्कसिंग, वर्तमान में जब मैं कह रही हूँ तो ये काम चल रहा है, ठीक है, ये है प्रेजेंट कंटिन्यूअस के स्ट्रक्चर में, लेकिन प्रेजेंट कंटिन्यूअस का इस्तेमाल आप भविष्य बताने के लिए, फ्यूचर के लिए भी यूज कर सकते हो। जैसे I am going to visit my grandparents अगले वीक, है ना, तो भाई फ्यूचर में नेक्स्ट वीक मैं जाऊंगा, है ना, लेकिन है तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस में, तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस का जो इस्तेमाल है वो हम फ्यूचर बताने के लिए कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, लेकिन है प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। Yes, present continuous is also used to tell about future, लेकिन है तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस में, स्ट्रक्चर तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का है वो, ठीक है। Yes, the train leaves at nine o'clock every morning. भाई हर दिन ये होता है, है ना, और कोई काम जो हर दिन होता है, है ना, रेगुलर एक्शन होती है, ठीक है, तब हम उसे एक्सप्रेस करते हैं किसमें, we one या फिर वी फाइव में, है ना। तो ये वी फाइव है, यहाँ पर we one सिर्फ लीव होता है, एक ट्रेन है इसलिए लीव्स, है ना, ट्रेन्स होता तो लीव हो जाता। तो यहाँ आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आंसर होगा प्रेजेंट इंडेफिनाइट टेंस। तो option number A is the correct choice here. Okay, चलो अगला question, he had been waiting for his friend for an hour before he finally arrived. Yes, daily habit simple present, है ना, या फिर कोई यूनिवर्सल ट्रूथ है जिसे कोई बदल नहीं सकता, जैसे the sun rises in the east, the sun sets in the west, तो उसे भी हम सिंपल प्रेजेंट टेंस में ही यूज करते हैं। हैड आया है, बिन आया है, वर्ब की फॉर्म आई है आईएनजी में, है ना, तो मतलब कौन सा टेंस है भाई, हैड आ गया है और हैड जहां भी होगा तो भैया पास्ट होगा, है ना, और जब वर्ब की आईएनजी फॉर्म आएगी तो कंटिन्यूअस भी होगा, है ना। और बिन आया है वर्ब की बी ई बी की ये थर्ड फॉर्म है, है ना, तो मतलब पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस, राइट, तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस बिल्कुल सही आंसर है। So option number A is the correct choice. चलिए अगला question, the sun sets in the west, the sun sets in the west, बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन, है ना, क्योंकि ये वी फाइव है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। <clears throat> Yes, next question, देखो यहाँ पर क्या लिखा है, find the most suitable cohesive device, है ना। कोहेसिव डिवाइस मतलब जो दो सेंटेंसेस को कनेक्ट करेगा, या फिर आप इसे कंजंक्शन भी कह सकते हो, है ना। तो ये जो कोहेसिव डिवाइस है ना, ये आपके सिलेबस में दिया हुआ है, ये आपके सिलेबस में है और इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस भी पूछे गए हैं, ठीक है, इसीलिए हम यहाँ पर हम डिस्कस कर रहे हैं। चलिए तो बताएंगे क्या होगा answer. Dash he was bold, भाई वो बहुत बोल्ड था, बोल्ड मतलब बहुत डेयरिंग जिनमें होती है, है ना, किसी के भी सामने वो कोई चीज़ बोल देते हैं या कर सकते हैं, वो डरपोक बिल्कुल नहीं होते, है ना, डेयरिंग बाज हम कहते हैं। तो डैश ही वॉज बोल्ड, लेकिन he found it difficult to explain his mission, है ना। हालांकि वो बहुत डेयरिंग है, उसमें बहुत डेयरिंग है, बोल्ड है, लेकिन फिर भी वो अपना मिशन अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाया, है ना। तो यहाँ पर दो अपोजिट कॉन्ट्रास्टिंग आइडियाज है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आंसर? ऑल्दो होगा, बिल्कुल हो जाएगा, है ना। Because क्योंकि वो बोल्ड है इस वजह से नहीं कर पाया, ये तो गलत हो जाएगा। येट मतलब फिर भी, सिंस मतलब क्योंकि, तो सिंस नहीं होगा, यहाँ होगा ऑल्दो। ऑल्दो मतलब होता है हालांकि या फिर के बावजूद, है ना, कि बोल्ड होने के बावजूद भी वो अपनी चीजों को अच्छे से बता नहीं पाया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन। म्यूजियम में बहुत ज्यादा भीड़ थी, है ना, विजिटर्स की, लेकिन फिर भी जेम्स ने एक क्वाइट कॉर्नर, शांत कॉर्नर ढूंढ लिया, ठीक है, टू एडमायर द पेंटिंग्स। तो यहां पर क्या लग रहा है? Moreover, however, furthermore, yes, है ना, कि म्यूजियम में बहुत ज्यादा भीड़ भाड़ थी, लेकिन फिर भी जेम्स ने कोशिश की और एक शांत कोना ढूंढ लिया, क्वाइट प्लेस, ताकि वो आराम से बैठे और पेंटिंग्स को देखे, ठीक है। तो यहाँ मोर ओवर होगा क्या? मोर ओवर का मतलब क्या होता है भाई? इन एडिशन, है ना, इन एडिशन मतलब भाई कोई चीज बोली गई है उसके अलावा, ठीक है, तो नहीं होगा। हाउएवर, हाउएवर मतलब फिर भी, है ना, और फर्दर मोर का मतलब भी इन एडिशन होता है, देयरफॉर नहीं होगा। आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है। तो ये कोहेसिव डिवाइसेस पर क्वेश्चंस है जो कि आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ओके। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। Some people enjoy hiking for the adventure it brings. Dash prefers, dash others prefer staying indoors for relaxation.
चलिए क्या लग रहा है, है ना भाई, कुछ लोग हाइकिंग करते हैं, उन्हें बहुत पसंद है, उसमें जो एडवेंचर है, जो मजा है। लेकिन भाई कुछ लोग घर में ही रहना पसंद करते हैं, आराम करना पसंद करते हैं। कुछ लोगों को है ना कूदना, फानना, दौड़ना, भागना, पहाड़ों पे चढ़ना, ये सब अच्छा लगता है, ठीक है, उन उनमें उन्हें अच्छा लगता है, रिलैक्सेशन मिलता है। लेकिन कुछ लोगों को घर में बैठ के आराम करना अच्छा लगता है। तो दो अपोजिट बातें की जा रही है, है ना, दो कॉन्ट्रास्टिंग यहाँ पर बातें की जा रही है। इन एडिशन के अलावा ऑन दी अदर हैंड होगा क्या? बिल्कुल। हाउएवर नहीं होगा। कॉन्सिक्वेंटली का मतलब क्या होता है? एज अ रिजल्ट, है ना, एज अ रिजल्ट मतलब किसी चीज का परिणाम, है ना। तो यहाँ आंसर क्या हो जाएगा? ऑन अदर हैंड। जब दो कॉन्ट्रास्ट, कॉन्ट्रास्टिंग, दो अपोजिट बातें हम करते हैं तब हम यूज करते हैं ऑन दी अदर हैंड का। चलिए अगला क्वेश्चन। हाँ अभी वायरल इन्फेक्शन चल रहा है ना, विंटर टू समर में जा रहे हैं हम लोग, विंटर सीजन से समर सीजन चेंज हो रहा है। यस, क्या लग रहा है? Sara miss the train, she arrived late for the meeting. क्या होगा आंसर, है ना भाई सारा ने अपनी ट्रेन मिस कर दी, इसीलिए तो वो मीटिंग में लेट आई ना, क्योंकि उसकी ट्रेन छूट गई थी। देयरफॉर मतलब इसीलिए, एडिशनली मतलब क्या होता है, के अलावा, है ना, एक्स्ट्रा हम कोई चीज बताते हैं, बट और इफ नहीं होगा, so option number B is the correct choice, ठीक है। इसी तरीके के क्वेश्चंस आएंगे एग्जाम में अगर कोहेसिव डिवाइसेस से क्वेश्चंस आते हैं। चलिए next, the presentation was informative dash it was well structured. Yes, brand Prajapati, ठीक है। आज देखो थियरी का एक टॉपिक पढ़ाया है मैंने, पंक्चुएशन मार्क्स, है ना, उस पर क्वेश्चन पढ़ाए। धीरे धीरे ये सारी चीजें जितना हो पाएगा एग्जाम से पहले हम पूरी कोशिश करेंगे आपको पढ़ा दे, है ना, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़ा के प्रैक्टिस करवा दे। ओके चलो भाई, प्रेजेंटेशन बहुत इंफॉर्मेटिव था, बहुत ज्यादा हमें उससे इंफॉर्मेशन जानकारी मिली। Dash it was well structure, है ना भाई, इंफॉर्मेटिव तो था ही था, साथ में बहुत अच्छे से स्ट्रक्चर्ड किया गया था, बहुत अच्छे से उसकी प्लानिंग की गई थी, बनाया गया था, है ना। तो इसके अलावा ये भी था, ठीक है। तो हाउएवर होगा क्या, मोर ओवर होगा, बिल्कुल होगा। मोर ओवर का मतलब क्या होता है भाई, बिसाइड्स, या फिर अभी बताया था मैंने इन एडिशन होता है, है ना, कि इंफॉर्मेटिव होने के साथ साथ बहुत अच्छे से वेल स्ट्रक्चर्ड भी था। Consequently as a result, nevertheless का मतलब क्या होता है, इन स्पाइट ऑफ, है ना, इन स्पाइट ऑफ मतलब के बावजूद। तो भाई के बावजूद यहाँ पर कोई सेंस नहीं बनेगा, so option number B is the correct choice. क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। चलिए अगला question, dash it was a holiday the traffic was lighter than usual.
चलिए क्या लग रहा है? यस, बस और दो चार क्वेश्चंस होंगे, उसके बाद कुछ ईडियम्स होंगे, कुछ कंडीशनल पे होंगे, अलग-अलग टॉपिक्स है, टेंशन मत लो, है ना। एक साथ इसीलिए करवा रहे हैं, एक साथ जब हम करते हैं ना क्वेश्चंस तो ज्यादा याद रहता है आपको। Okay, so dash it was holiday the traffic was lighter than usual. भाई क्योंकि छुट्टी का दिन था, है ना, तो इसके वजह से जो ट्रैफिक होता, भीड़ भाड़ होती थी वो कम थी, है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, डेस्पाइट मतलब के बावजूद, सिंस इट वाज हॉलीडे, बिल्कुल सही भाई, है ना, छुट्टी का दिन होने की वजह से भीड़ भाड़ कम थी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर होगा। चलिए अगला सवाल देखेंगे। यस, तो भाई आ गया है कोहेसिव डिवाइसेस के क्वेश्चंस एंड हो चुके हैं, अब है ईडियम्स एंड फ्रेजेस, है ना, अच्छे अच्छे मुहावरे हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। चलो बताओ, to hit the nail on the head. Good morning Sarojini. To hit the nail on the head, भाई नेल को हिट करना है सीधा हेड पर, है ना, तो भाई तीर सीधा निशाने पर लगाना, तो तीर सीधा निशाने पर लगाना मतलब कोई चीज बिल्कुल सही करना या सही कहना, वो होता है hit the nail on the head, मतलब कि टू मेक अ करेक्ट और एक्यूरेट स्टेटमेंट, है ना। So option number C is the correct choice. ठीक है, कोई चीज बिल्कुल सही कहना या बिल्कुल सही करना, इसे कहा जाता है hit the nail on the head. Yes, next, to cost an arm and a leg. To cost an arm and a leg. भैया किसका बर्थडे चल रहा है यहाँ? किसी का बर्थडे नहीं है आज। Yes, to cost an arm and a leg, option number क्या होगा यहाँ पर, है ना। कॉस्ट मतलब भाई कीमत, किसी चीज की कीमत इतनी ज्यादा है, है ना, भाई पैसा तो दे दिया, साथ में एक आर्म और एक लेग भी देना पड़ रहा है, मतलब वो चीज कैसी है, बहुत महँगी है, है ना। कहते हैं ना, कई बार आपने सुना होगा ना कि भाई ये चीज मुझे चाहिए, किसी ने कुछ बोला तो बोलता कि हाँ एक किडनी बेच कर दे दूँगा, तो भाई इतनी महँगी है कि हमें बॉडी का पार्ट भी देना पड़ रहा है, मतलब very very expensive, option number B. चलिए next, to turn over a new leaf. To turn over a new leaf. Good morning Ganesh.
नहीं, मेरे पास सिर्फ दो किडनीज है, मैं नहीं बेच पाऊंगी, ठीक है। Option number B, to make a fresh start, बिल्कुल सही है ना। To start, to turn over a new leaf मतलब एक नई शुरुआत करना, या फिर ऐसा होता है कि अच्छा बिहेव करना, अपने बिहेवियर में इम्प्रूवमेंट लाना, ये भी होता है to turn over a new leaf, है ना। तो एक नई शुरुआत करना, अपने बिहेवियर में बदलाव लाना, है ना। चलिए next, a piece of cake. तो भाई ये जैसा आइडियम है इसका मीनिंग भी बिल्कुल वैसा ही है। गुड मॉर्निंग आर, आज ऑप्शन बी है। हाँ, कई बार ऐसा हो जाता है, कभी ऑप्शन बी कभी C. Good morning Anmol. A piece of cake, भाई बताएंगे मीनिंग क्या होगा, अ इजी टास्क, है ना। मैंने कहा भाई ये काम कर दो, आप कहोगे मैम ये तो हमारे लिए अ पीस ऑफ केक है, है ना। इसका मतलब क्या है, बहुत ज़्यादा आसान है, ठीक है। तो कोई काम जो बहुत आसान होता है, ठीक है, चुटकियों में कर देते हैं, उसे कहा जाता है a piece of cake. To go the extra mile, to go the extra mile, है ना, कुछ एक्स्ट्रा माइल जाना। माइल्स हम यूज करते हैं डिस्टेंस बताने के लिए, है ना, दूरी बताने के लिए। तो थोड़ी ज्यादा दूरी तय करना, इसका मीनिंग क्या होगा। Good morning Anubhav. To walk a long distance, to put in additional effort, to avoid going anywhere, या to take a shortcut. Good morning Suruchi. Yes, to put in additional effort, है ना भाई, थोड़ी एक्स्ट्रा मेहनत करना, है ना। You have to go extra mile if you want to crack the exam. तो भाई एग्जाम क्रैक करना है तो थोड़ा एक्स्ट्रा माइल चलना पड़ेगा, मतलब थोड़ी ज़्यादा एडिशनल मेहनत करनी पड़ेगी, है ना। सो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ओके, चलो अगला क्वेश्चन देखेंगे। हीट द हे, है ना, कई बार हमने हीट द सैक पढ़ा हुआ है, हीट द हे पहली बार पढ़ रहे हैं ना, हमारे जो कांस्टेबल वाले भी बच्चे, तो हीट द सैक कई बार देखा है हमने। Good morning Aditya. Yes, additional effort to achieve something, yes. Good morning Dhananjay. Good morning Aditya. Heat the hay या फिर हीट द सैक, दोनों का मतलब एक ही होता है, है ना। कल देखा था शायद हम लोगों ने हीट द सैक, ठीक है। तो हीट द सैक या हीट द हे दोनों का मतलब होता है टू गो टू बेड, है ना भाई, बेड पे जाना सोने के लिए, ये होता है हीट द हे। ओके, चलिए बहुत बढ़िया। अगला question, to steal the show.
To steal the show. Good morning Savitri, good morning S K Jha, है ना। कोशिश करें ऐसा कोई कमेंट ना करे, है ना, जिससे आपको ब्लॉक कर दिया जाए और फिर आप यहाँ ना पढ़ पाओ। गुड मॉर्निंग बेबो, गुड मॉर्निंग माधव। काफ़ी लेट हो गए हो आप लोग, है ना, क्लास एग्जैक्टली नौ बजे शुरू हो गया था। Yes, so option number B आ रहा है यहाँ पर, टू स्टील द शो। बिल्कुल सही भाई, एक्सेप्शनली वेल परफॉर्म करना, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस देना, है ना, ये होता है to steal the show. Okay, चलो very good. Next question, to burn bridges. To burn bridges, भाई ब्रिजेस को बर्न कर देना, है ना। गुड मॉर्निंग असिया। जिस ब्रिज से आपको जाना है इस पार से उस पार, उसी को आपने बंद कर दिया, है ना, तो मतलब आगे जाने का जो रास्ता है वो आपने क्या कर दिया, खुद ही खत्म कर दिया, है ना। तो ऐसे आप इसे याद रख सकते हो। <clears throat> अभी कोई डेट नहीं आया है बिहार का, Bihar Constable का, ठीक है। यस, टू बर्न ब्रिजेस क्या होगा answer? Option number B. To repair broken relationship, नहीं भाई, अपने ब्रिज को जला देना, है ना, जिस ब्रिज से उस पार जाना है उसी को जला दिया, तो भाई मतलब वापिस लौटने का रास्ता नहीं रखा आपने कोई, ठीक है, ये होता है <clears throat> टू बर्न ब्रिजेस। ओके, चलिए आंसर क्या हो जाएगा? To destroy all possible ways of going back to that situation, है ना। जैसे कोई कंपनी में आप काम कर रहे हो, आपने वहां पे अपने बॉस से लड़ाई कर ली, तो भाई अब उस कंपनी में आपके लिए कोई रास्ता नहीं है कि जिससे आप उसमें वापस जा पाओ, है ना। भाई जो मेन बॉस था, जो चीफ पर्सन था, उसी से आपने लड़ाई कर ली, उसे भी कहा जाता है टू बर्न ब्रिजेस, ठीक है। So option number C is the correct choice. चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। To have butterflies in one stomach, है ना, भाई पेट में तितलियां उड़ना। <laughs> चलिए जितने भी स्टूडेंट्स अभी ज्वाइन कर रहे हैं, good morning, a very very warm welcome. पेट में तितलियां उड़ना, option number B, option number B, to feel nervous and anxious. बिल्कुल एग्जाम के पहले उड़ती है ना पेट में तितलियां, अजीब सा होने लगता है, कई बार होता है, है ना, बहुत सारे स्टूडेंट्स को टेंशन होने लगती है, है ना, तो उसे कहते हैं to have butterflies in one stomach, है ना। नर्वस फील करना, जब नर्वस हो जाते हैं, एंशियस, चिंतित हो जाते हैं, उसे कहा जाता है to have butterflies in one stomach. चलिए तो गाइज यहाँ तक क्वेश्चन थे ईडियम्स पर, अब कुछ क्वेश्चंस है वर्ब से रिलेटेड, ठीक है। चलो तो यहाँ बता दो क्या होगा। Good morning Arvind. Despite his busy schedule, join dash time to exercise every morning.
भाई बिजी स्केड्यूल के बावजूद भी वो टाइम निकालता है एक्सरसाइज करने के लिए, मेक्स होगा, जॉन है इसीलिए मेक्स होगा, है ना। अगर यहाँ पे दे होता तो क्या यूज करते आप, मेक यूज करते। जॉन एंड सैम होता तो आप भी यूज करते, ठीक है। चलिए, हाँ कहीं कहीं पर है। नेक्स्ट, हाँ कई बार हो जाता है option number B, option number C, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हमारा तो मेन पर्पज है सीखना, है ना। तो चलो यहाँ पे बता दो, the team dash the championship last year and they hope to win this year again, है ना। देखो सारे फिर से बी में आंसर मार रहे हैं, गलत है बी, यहाँ पे बी नहीं है आंसर, ठीक है। ये तो ट्विस्ट है, ये एग्जाम में भी यही करेगा आपके साथ कई बार, ठीक है। तो ध्यान से देखना है हर चीज को। क्या बोला जा रहा है भाई, लास्ट ईयर की बात की जा रही है, और जब भी किसी सेंटेंस में लास्ट ईयर आ जाता है, जब भी किसी सेंटेंस में लास्ट मंथ आ जाता है, जब भी किसी सेंटेंस में यस्टरडे आ जाता है, है ना, मतलब ऐसे एडवर्ब जो हमें बीते हुए टाइम के बारे में बताते, तो वो सेंटेंस किसमें होता है भाई, सेंटेंस भूतकाल में होता है, पास्ट में, और पास्ट में है, है ना। देखो यहाँ पर भी दे होप टू विन, अच्छा ठीक है, क्लियर है। तो भाई पास्ट की बात की जा रही है, भूतकाल की, तो वर्ब पास्ट में आएगा, आंसर डी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि हमें यहाँ पर इस लास्ट ईयर से पता चल रहा है भाई पिछले साल की बात की जा रही है, राइट। चलो next, neither the mother nor her children dash aware of the situation. Hello Ajit, बहुत मजा आ रही है। हाँ ये तो इंदौरी भाषा है, हो रिया है, जा रिया है, खा रिया है। Yes, so option number A यहाँ पर आंसर आ रहा है, neither the mother nor her children, है ना। कई बार बताया भाई नीदर और नॉर से कनेक्शन हो रहा है, किसका भाई, सब्जेक्ट वन का, सब्जेक्ट टू हमारा चिल्ड्रन है। और जब नीदर नॉर से कनेक्ट करते हो दो सेंटेंसेस को, नीदर नॉर से, इधर और से, नॉट ओनली बट ऑल्सो से या और से, तब हमारी क्रिया जो आएगी भैया इस वाले सब्जेक्ट को सेकंड सब्जेक्ट, सब्जेक्ट वन को नहीं देखना है, सिर्फ we to को देखेंगे। एक बच्चा है क्या नहीं, बहुत सारे बच्चे, चाइल्ड का प्लूरल है, तो भाई प्लूरल वर्ब आएगी तो क्या हो जाएगा, आर अवेयर, है ना। ये तो सिंगुलर है, ये भी सिंगुलर है और बी तो गलत हो जाएगा, तो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलो अगला सवाल देखते हैं। Next, the news about the accident dash shocking to everyone who knew the family.
भाई न्यूज कैसी थी? न्यूज डैश थी। न्यूज के हिसाब से वर्ब लाओगे, है ना। अब डिसाइड करना है भाई प्रेजेंट में लाओगे पास्ट में लाओगे। अब न्यूज कैसा सब्जेक्ट है? सिंगुलर है ना, न्यूज सिंगुलर होता है, ये अनकाउंटेबल नाउन है, इसके साथ वर्ब सिंगुलर। तो अब देखो या तो ए आएगा या तो सी आएगा, है ना, ये दोनों तो आएँगे नहीं, ये तो प्लूरल है और बी गलत है ग्रामेटिकली। अब यहाँ पर हु न्यू दी फैमिली, ये जो के एन ओ डब्ल्यू नो होता है, इसका पास्ट टेंस है ना, इसका पास्ट टेंस न्यू होता है। तो भाई इससे समझ में आ रहा है कि पूरा का पूरा सेंटेंस पास्ट में है, और पास्ट में है तो भाई पास्ट फॉर्म वाली वर्ब आएगी, ये नहीं आएगी। तो आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन। यस, तो यहाँ से क्वेश्चन चेंज है, अब आपको नॉन फाइनाइट वर्ब पहचानना है। ठीक है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, इससे भी क्वेश्चन बनते ही बनते 2022-2023 में क्वेश्चन आए हुए हैं। ओके, चलिए तो identify non finite verb in the following sentence. He enjoy swimming in the lake. Non finite verb मैंने आपको कल समझाया था, है ना। यहाँ पर ही आ जाए, यहाँ पर शी आ जाए, ही आया है तो एंजॉयज आया है, अगर दे होता तो एंजॉयज नहीं आता, सिर्फ क्या आता है एंजॉय, है ना। तो भाई ये तो बदल रही है सब्जेक्ट के साथ, ठीक है। अगर मैं इसका भूतकाल बना दूं तो एंजॉयड हो जाएगा, है ना, ईडी लग जाएगा इसमें। तो भाई जो बदलती है वो हमारी नॉन फाइनाइट नहीं होती, वो फाइनाइट होती है, जो किसी के भी साथ ना बदले। He enjoy swimming, they enjoyed swimming, है ना, वी एंजॉय स्विमिंग। भाई ये स्विमिंग स्विमिंग सेम ही रहेगा, आप भविष्य में कर दो, भूत में कर दो, किसी में भी कर दो, है ना, मतलब आप टेंस बदल दो, ठीक है, आप सब्जेक्ट बदल दो, ये बदलेगी पर ये नहीं बदलेगी, है ना, ये भी तो एक एक्शन वर्ड है, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या हुआ, नॉन फाइनाइट वर्ब, मतलब जो टेंस के साथ ना बदले, जो सब्जेक्ट के हिसाब से ना बदले, वो होती है हमारी क्या, वो होती है हमारी नॉन फाइनाइट वर्ब। ओके, चलिए next, the dog loves to chase its tail, यहां पर आंसर क्या होगा? चलिए, अच्छा लग रहा है पढ़ने में, ये तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो बिल्कुल रेगुलर रहिएगा सारे स्टूडेंट्स, अभी आपका रेगुलर एग्जाम तक क्लास चलेगा, है ना। The dog loves to chase its tail, क्या होगा आंसर? The dog loves, है ना, अगर मैं यहाँ पे दी डॉग्स कर दूं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लव्स का लव हो जाएगा। भैया ये तो बदल रही है, यहाँ पे एक डॉग है तो लव्स, एक के साथ लव्स, लेकिन ये जो टू चेज होगा भाई ये ऐसे का ऐसे ही रहेगा, है ना। मतलब कि हमारा आंसर क्या होगा, हमारा आंसर चेज हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा, राइट। चलिए तो देखते हैं भाई सी एंड यस, चलो बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखेंगे।
The children are excited about going to the amusement park. Option number C. Yes. Bihar exams wallah के टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा पीडीएफ, ठीक है। क्या हो जाएगा यहाँ पर? गोइंग होगा, है ना। किसी भी प्रपोजिशन के बाद अगर वर्ब की आईएनजी फॉर्म आती है उसे जेरंड कहते हैं, है ना। तो ये चेंज नहीं होगा, ये नहीं बदलेगा, चाहे ये बदल जाएगा, ये बदल जाएगा, लेकिन ये एज इट इज रहेगा। कोई भी टेंस आ जाए, कोई भी सब्जेक्ट आ जाए, इसे कहते हैं नॉन फाइनाइट वर्ब। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। She enjoys reading mystery novels in her free time, है ना। अगर नहीं समझ में आता तो सब्जेक्ट बदल बदल के देख लिया करो, कौन सा नहीं बदलेगा वही हमारा नॉन फाइनाइट वर्ब है, है ना। तो भाई शी है तो एंजॉयज लिख दिया, अगर दे होता तो एंजॉय लिख देते, सॉरी, है ना। यहाँ एंजॉयज है शी के साथ, ही के साथ एंजॉयज, लेकिन दे आता है तो भैया ये एस हट जाता है, है ना। दे एंजॉय, वी एंजॉय, क्योंकि दे वी एक से ज्यादा लोग हैं, तो भाई ये तो बदल रही है, है ना। लेकिन ये रीडिंग बदलेगा क्या? शी एंजॉयज रीडिंग ही होगा, वी एंजॉय रीडिंग ही होगा, वी ऑल एंजॉय रीडिंग ही होगा, मतलब ये हमारा नॉन फाइनाइट वर्ब हुआ, मतलब option number B is the correct choice, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। यस, तो यहाँ पर अब ये वॉइस से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है। सो वॉइस बताना है भाई, चेंज करना है, अगर एक्टिव में है तो पैसिव में, पैसिव में है तो एक्टिव में। हालाँकि यहाँ लिखा हुआ है पैसिव में करना है। अगर एक्टिव वॉइस में ये है, तीनों में से कोई एक सब्जेक्ट के अनुसार वर्ब की आईएनजी फॉर्म, तो यहाँ पर पैसिव करने का रूल होता है भाई is am are plus being plus V three, है ना। तो भाई अगर एक्टिव में ये है तो पैसिव में ये करना पड़ेगा, ये रूल यूज करना पड़ेगा। अगर पैसिव में ये है तो एक्टिव में ये करना पड़ेगा। तो भाई ये है, ये दिया हुआ है, देखो इज दिया हुआ है क्योंकि टीचर है तो एक टीचर है तो इज आईएनजी आ गया। तो भाई पैसिव ये ढूंढ लो कहाँ पे है, बीइंग we three कहाँ पर है भाई। द लेसन वॉज, भाई वॉज का कोई सवाल नहीं है, प्रेजेंट में इज एम आर आती है, ये भी गलत है। इज आ गया, बीइंग आ गया, वी थ्री आ गया, सही हो जाएगा। ये हैड का कोई रोल नहीं है यहाँ पर। आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, है ना। फॉर्मूले रट लेना बस। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। Open the door for your brother, open the door for your brother.
Good morning Irshad. अब यहाँ पर सब्जेक्ट का मतलब सब्जेक्ट मेंशन नहीं है, है ना। Open the door for your brother, तो भाई क्या हो जाएगा, लेट द डोर, है ना, बी प्लस we three लगा देंगे हम, ठीक है। तो let the door be open for your brother, this option seems to be correct. Let the door open, be missing है, let the door be open गलत है, बिन गलत है, आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा क्लियरली, है ना, कोई डाउट नहीं यहाँ पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। हाँ हाँ, दस मिनट पहले छुप। They shifted the venue of the conference, क्या होगा यहाँ पर answer? They shifted the venue of the conference. चलिए अच्छी बात है, प्रीवियस ईयर आपने देख लिया है, है ना, उसी पैटर्न पर हम लोग यहाँ पर डिस्कशन कर रहे हैं। गुड मॉर्निंग प्रतिभा। यस, तो भाई दे शिफ्टेड we to अगर आता है तो इसका पैसिव क्या हो जाता है, वॉज वर के साथ we three, है ना। तो ये ढूंढना पड़ेगा भाई कहाँ पर है वॉज वर, है ना, और ये जो है वेन्यू सब्जेक्ट बन जाएगा, दे ऑब्जेक्ट बन जाएगा, venue of the conference was shifted. चलो ये सही लग रहा है, venue of the conference has होगा क्या, आर शिफ्टिंग नहीं, ये भी नहीं होगा, मतलब आंसर क्या है, आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन ही है। ओके चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे क्या होगा। Were all formalities completed by you, है ना, नहीं समझ में आ रहा कोई बात नहीं, कंप्लीटेड आया है, कंप्लीटेड वर्ब का सेकंड फॉर्म है, और सॉरी यहाँ थर्ड फॉर्म है भाई, ये थर्ड सेकंड फॉर्म नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि वर आया है और वर के साथ we three आया है। ध्यान से देखेंगे इस चीज को, जब वर्ब की सेकंड फॉर्म एक्टिव वॉइस में आती है तो पैसिव में वॉज या वर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, ठीक है। तो मतलब एक्टिव में अगर सिंपल पास्ट है तो पैसिव में ये करेंगे, अगर पैसिव में ये दिया है तो एक्टिव में हमें we to चाहिए। तो भाई देख लो ये पैसिव में दिया हुआ है, है ना, देखो वर आ गया, आ गया भाई we three आ गया, और जहां भी मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाए is am are was were being been के साथ, मतलब कि हमारा जो सेंटेंस है ये किसमें है, ये सेंटेंस हमारा है पैसिव वॉइस में। एक्टिव में करने के लिए सिर्फ we to, we to आएगा। सो डिड यू कंप्लीट, भाई बिल्कुल सही, डू और डस का we to क्या होता है, डू और डस का we to होता है डिड, है ना, तो ये we to आ गया है। So did you complete all formalities, बिल्कुल हैव का कोई रोल नहीं है और विल का भी कोई रोल नहीं है। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, दिख रहा डिफिकल्ट है लेकिन बहुत आसान है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, the prisoners have made this paintings. चलिए एक नए रूल पर, this the prisoners have made this painting, क्या होगा answer? These prisoners have made, have been made by the paintings, these paintings were made by the prisoners, क्या लग रहा है?
<coughs> ऑप्शन नंबर ए होगा। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, एक्टिव में दिया हुआ है, है ना। रूल मैं यहाँ पे लिख रही हूँ ताकि आप अच्छे से समझ पाए, है ना। तो जब प्रेजेंट परफेक्ट में, है ना, अभी हमने टेंसेस पढ़ा था, तो प्रेजेंट परफेक्ट में एक्टिव होता है तो भाई इसको, इसका पैसिव बनाने का रूल ये होता है। क्या होता है, इसको पैसिव बनाने का रूल ये हमारा ये होता है, ठीक है। एक्टिव में दिया है तो भैया इससे पैसिव कर लो, अगर ये वाले इसमें स्ट्रक्चर में दिया है तो एक्टिव का ये रूल है। तो हमने देखा भाई हैव के साथ we three active में है तो भाई बिन और we three लगेगा, दोनों में से कोई एक सब्जेक्ट के अनुसार। तो क्या हो जाएगा, the prisoners have made this painting, तो भाई this painting हमारा सब्जेक्ट है ना, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट की जगह भी तो बदलेंगे, तो ये तो गलत हो जाएगा। This paintings वर गलत है, आर गलत है। आग बंद करके आप आंसर दे सकते हो अगर आप, है ना, प्रैक्टिस कर लो थोड़ा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। I have taken tea, चलिए फटाफट से बताएंगे भाई I have taken tea, है ना, क्या लग रहा है? I have taken tea, again same formula, same formula जो अभी पिछला क्वेश्चन किया है, ठीक है, सेम फॉर्मूले पर बेस्ड है। कहीं जाना नहीं है भाई, सेशन एंड होगा और मैक्सिमम क्वेश्चन करवाना है ना, टाइम है कम और करनी है प्रैक्टिस ज्यादा, ठीक है, इसलिए आज थोड़ा स्पीड से भाग रहे हैं। और ये मैराथन है ना, मैराथन में ऐसे ही भागा जाता है, ठीक है। मैराथन का नाम मतलब क्या होता है, भागना, दौड़ना, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चंस करना। सो, भाई टी हैड का कोई सवाल नहीं है भाई, हैव है तो हैज या हैव ही आएगा, हैड पास्ट परफेक्ट में आता है। Tea has been taken by us, भाई अस नहीं आई है, आई का अस तो नहीं होगा, गलत है। Tea has been taken by me, this option seems to be correct and this will also get eliminated. I नहीं होगा, आई का हो जाता है कन्वर्जन मी में। सो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखेंगे। The news had surprised us, अब ये पास्ट परफेक्ट टेंस में, ठीक है, है ना। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में क्या होता है, हैज हैव के साथ we three आता है, तो इधर हैज हैव के साथ बिन प्लस we three, है ना। पास्ट परफेक्ट में हैड प्लस we three, तो क्या हो जाएगा, had plus been plus V three, ठीक है। भाई एक्टिव में है तो पैसिव का ये रूल है, पैसिव में है तो ये एक्टिव का ये रूल है। इसके साथ साथ जब एक्टिव से पैसिव में करोगे, सब्जेक्ट की जगह ऑब्जेक्ट ले, ले लेगा, ऑब्जेक्ट की जगह सब्जेक्ट ले लेगा, है ना। ऑप्शन नंबर बी आंसर आ रहा है भाई, we had been surprised at the news. अब देखो भाई गड़बड़ यहाँ पर और यहाँ पर है, है ना, तो इस दो को मार्क कर लेंगे, ये और ये तो नहीं होगा। We had surprised by the news, ये भी गलत हो जाएगा, है ना। आंसर क्या हो जाएगा, सरप्राइज बाय the news नहीं होता है, we had been surprise at the news होता है, एट वाला याद रखेंगे, सरप्राइज एट समथिंग होता है, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई, आंसर यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर ए, है ना, ठीक है। सरप्राइज बाय the news नहीं होता है भाई, किसी के द्वारा कोई चीज होती है, इंसान के द्वारा, एट यहाँ पर आएगा सही। चलिए, do they sell fruits, <coughs> Do they sell fruits, sold नहीं होगा भाई, है ना। क्या आया है, we one आया है एक्टिव में, तो इज एम आर के साथ V three. Are fruits sold by them, बिल्कुल सही है ना। दे का क्या हो जाएगा, देम हो जाएगा। Do fruits sell, no, and do fruits be sold, no. Answer क्या हो जाएगा, आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट, अभी बताया था ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस का रूल, ऑप्शन नंबर बी। चलिए, will is being V three passive में है, किसका पैसिव है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का, तो भाई ये भी नहीं आएगा। Master Yadav is building the windmill, बिल्कुल सही है ना, इसके साथ वर्ब की आईएनजी फॉर्म, बी नहीं होगा, बिल्ड नहीं होगा, answer will be option number B. Present continuous tense का पैसिव वॉइस है ये। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखेंगे। यस, तो अब बारी आती है भाई कंडीशनल सेंटेंसेस की। आपको ये कंडीशनल सेंटेंस है, इसे बताना है कि कौन से ऑप्शन में बिल्कुल सही लिखा गया है ये कंडीशनल सेंटेंस। ठीक है, चलिए बताएँगे क्या होगा। If I have wings I would fly. Yes, conditional sentence है। ठीक है, अगर if clause में वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है सिंपल पास्ट टेंस, तो मेन क्लॉज में वुड प्लस we one है ना। तो देखो ये गलत हो गया है ना, क्योंकि ये we one होती है, इसका we to क्या होता है, इसका we to होता है हैड। ठीक है, तो भाई इफ के साथ अगर we to तो आगे वुड प्लस we one है ना, ये सेकंड कंडीशनल क्लॉज कहलाता है। So if I have wings गलत हो जाएगा, if I had wings I would fly बिल्कुल सही। देखो वुड प्लस we one आया है और इफ के साथ we to, have का we to क्या होता है, हैड होता है, है ना। यहाँ पर I would के साथ हैव आ गया जो कि गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो गया है ना। तो आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है। ठीक है, चलिए अगला सवाल, अगेन कंडीशनल सेंटेंस पर ही बेस्ड ये फिल इन द ब्लैंक का क्वेश्चन है। Okay, if it dash we will cancel the party.
ये फर्स्ट कंडीशनल क्लॉज है। इफ के साथ अगर we one या वी फाइव है ना, तो आगे क्या आता है अभी, विल या शैल के साथ we one, ठीक है। तो देखो यहाँ विल के साथ we one तो आ गया है ना मेन क्लॉज में, इफ में we one या वी फाइव, ठीक है। वी फाइव क्या होता है, अगर रेन्स कहोगे तो ये वी फाइव, अगर रेन कहोगे सिर्फ एस नहीं लगाओगे तो we one. तो भाई इट आया है और इट के साथ हम ये यूज करते, इट के साथ, ही के साथ, शी के साथ, है ना, तो आंसर ऑप्शन नंबर थ्री होगा, ठीक है। So option number three is the correct choice. Next चलिए टेंस पर बेस्ड क्वेश्चन है, टेंस पर बेस्ड ये क्वेश्चन है, है ना। They dash for more than two hours. यहां पर देखो भाई फॉर आया है और फॉर के साथ टाइम आया है, है ना। तो जब सिंस या फॉर के साथ टाइम आ जाए, टू आवर्स, टू वीक्स या since morning, since Sunday, since January, since December, मतलब प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में हमारा ये सेंटेंस है। कोई काम भूतकाल से चलता आ रहा है और अभी भी है ना वर्तमान में भी चल रहा है, तो क्या हो जाएगा, दे है तो दे के साथ हैव आएगा, आंसर ऑप्शन नंबर थ्री, है ना। कि भाई वो दो घंटों से आपका इंतजार कर रहे हैं, दो घंटे हो चुके हैं और अभी भी इंतजार कर रहे हैं। ओके चलिए नेक्स्ट, दो तीन बस और क्वेश्चंस बचे हुए हैं, फटाफट आंसर देंगे। कंजंक्शन बताना है इसके लिए, क्या आएगा? यस, मदर एंड आई, है ना, मदर एंड होगा, माँ और मैं, ठीक है। चलिए अगला question, the bus started moving while she dash it. भाई क्या बोला जा रहा है कि भाई जब वो बस में चढ़ने की कोशिश कर रही थी तो बस ने मूव करना शुरू कर दिया था। कई बार होता है ना लोग चढ़ते होते हैं और बस मूव करने लग जाती है, तो वही वाला सेंस है। तो क्या हो जाएगा, the bus started moving while, है ना, वाइल मतलब भाई ये भी कंटिन्यूअस में आएगा, ये भी कंटिन्यूअस में आएगा, तो while she was boarding it, है ना, जब वो बोर्ड कर रही थी। चलो अगला क्वेश्चन देखेंगे। Dash to huge losses in their family business, they had to sell big house. चलिए यस, एक लास्ट क्वेश्चन और बचा है sixtieth, then we will end the session. They dash huge losses, भाई ह्यूज लॉसेस के वजह से क्या हुआ भाई, उसे उन्हें अपना बड़ा घर बेचना पड़ा, है ना। तो क्या होगा, सही सही जो है ओइंग फॉर बाय ऑन नहीं होता है, आंसर इज ओइंग टू। क्या हो जाएगा, owing to. Okay, so owing to is the correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन, एक लास्ट क्वेश्चन है, सारे स्टूडेंट्स सही आंसर देंगे, है ना। प्रपोजिशनल फ्रेज ये भी आपके सिलेबस का पार्ट है, तो ये सारे प्रपोजिशनल फ्रेजेस ही है। So dash every effort one may fail, in spite of, in spite of, in spite या इन स्पाइट। तो भाई ये इन स्पाइट ऑफ क्या होता है सही? <clears throat> इन स्पाइट ऑफ नहीं होता है भैया, इन स्पाइट ऑफ होता है, है ना। तीनों में गैप होती है, बाकी सारे ऑप्शन एलिमिनेट। आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलिए यस, तो क्यूमुलेटिव रिजल्ट चेक करेंगे, है ना। जो हमारे फर्स्ट टॉपर है आज के, सो धर्मवीर है, है ना, काफी रेगुलर स्टूडेंट है ये। और फिर Vandana second, then mister Modi, then Rajiv ji, ये भी हमारे रेगुलर स्टूडेंट है। दुर्गेश, ऋत्विक, अफसर, बिटिया, मेलोडी, चंदन, अमीषा, प्रियांशु और ये सारे बाकी के। चलिए बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस हमारे टेन टॉपर्स को, और जिन लोगों का नाम है ना टॉप नंबर्स में नहीं आया है उन्हें भी कॉन्ग्रेचुलेशंस, है ना, क्योंकि हमने बहुत सारी चीज़ें ऐसी सीखी, हमें ऐसी पता चली कुछ, मतलब कुछ रूल्स, कुछ नई चीज़ें जो हमें पहले से पता नहीं थी, है ना। तो आपका भी नॉलेज अपडेट हुआ, अपग्रेड हुआ, राइट। चलिए तो मिलते हैं अगली क्लास में। Till then tata, bye bye, take care and thank you so much.